हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से BHARSHVA ACADEMY में। और आज की इस वीडियो में हम लोग झारखंड बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए 23-24 लिखा हुआ, मतलब जो परीक्षा 2024 में होने वाला है। आपको पता है कि कक्षा 9वीं की परीक्षा जो होगा बहुविकल्पीय होगा, मतलब ऑप्शनल क्वेश्चंस आएंगे, ये क्वेश्चंस रहेंगे, उसके 4 ऑप्शंस रहेंगे, कोई एक सही आपको गोला भरना है, वो MR sheet पे आपका परीक्षा होगा। ओके, तो उसके लिए हम लोग कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने वाले हैं चैप्टर 1 का। ये नागरिक शास्त्र का चैप्टर 1 लोकतंत्र क्या और लोकतंत्र क्यों जो चैप्टर है उसका हम लोग कुछ बहुविकल्पीय महत्वपूर्ण क्वेश्चंस लेकर आए हैं जो आपके परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और ये वीडियो साथ ही साथ इसका बहुत चैप्टर 2 पहले बन गया था, चैप्टर 2 पहले बन गया था, तो चैप्टर 2 को भी आप इसके बाद जाकर देख लीजिएगा। ये चैप्टर 1 है। ओके, तो यहाँ पर हम लोग सभी क्वेश्चंस को देखेंगे, उसका आंसर क्या होगा उसको देखेंगे, ठीक है। साथ में साथ अगर आप इसको नोट करना चाहते हैं तो वीडियो से भी नोट कर सकते हैं, या चाहे तो वेबसाइट पे भी जाकर नोट कर सकते हैं। जो सुविधा आपको अच्छा लगा वहाँ से आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है, और इसको याद कर लीजिएगा। ओके, चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, लोकतंत्र के संदर्भ में कौन कथन सत्य नहीं है? लोकतंत्र के संदर्भ में कौन कथन सत्य नहीं है? लोकतंत्र शासन को अधिक जवाबदेह बनाता है, लोकतंत्र बेहतर निर्णय लेने की संभावना बढ़ाता है, लोकतंत्र नागरिकों को सम्मान बढ़ाता है, या लोकतंत्र मतभेदों और टकराव को बढ़ाता है। तो इसमें कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो ये तीनों के तीनों सत्य हैं। ये तीनों के तीनों जो कथन है वो लोकतंत्र के संदर्भ में है, लेकिन लोकतंत्र का ये कथन नहीं है कि लोकतंत्र मतभेदों और टकराव को बढ़ाता है। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सत्य नहीं होगा, ठीक है, ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। ओके, एक का ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, 2 नंबर क्वेश्चन है, वह कौन सा देश है जहां महिलाएं सन 2015 तक मताधिकार से वंचित थी, मतलब वोट देने से वंचित थी। वो कौन सा देश है जहां महिलाएं सन 2015 तक वोट देने से वंचित थी? कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? सऊदी अरब। कौन सा देश हो जाएगा? सऊदी अरब। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में कौन सा देश गैर लोकतांत्रिक देश है? निम्नांकित में कौन सा देश गैर लोकतांत्रिक देश है? भारत, पाकिस्तान, अमेरिका, इनमें से कोई नहीं। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, पाकिस्तान। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 4 नंबर, निम्नांकित में कौन सा देश लोकतांत्रिक देश है? अभी पूछा कौन सा देश लोकतांत्रिक देश नहीं है, अभी पूछ रहा है कौन सा देश लोकतांत्रिक देश है।
यहाँ पर आप लोग ऑप्शन देखिएगा, कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। यहाँ पर ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका, जिम्बाब्वे, पाकिस्तान, इनमें से कोई नहीं। कौन लोकतांत्रिक देश है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? संयुक्त राज्य अमेरिका। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है 5 नंबर क्वेश्चन देखिएगा। निम्नांकित में से कौन जिम्बाब्वे के राष्ट्रपति थे जिन्हें सन 2017 में राष्ट्रपति के पद से हटा दिया गया? 2017 में उनको हटा दिया गया था, वो कौन राष्ट्रपति थे? पिनोसे, रॉबर्ट मुगाबे या लेक वालेसा, इनमें से कोई नहीं। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है 6 नंबर, किस देश में आग सान सूकी का संबंध था? किस देश से आग सान सूकी का संबंध था? Myanmar, Ghana, Poland, New Zealand. कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? म्यांमार। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन 7 नंबर क्वेश्चन क्या है? 7 नंबर क्वेश्चन ये है कि सरकार का वह रूप जिसमें देश पर लोगों का देश के लिए लोगों द्वारा शासन होता है क्या कहलाता है? प्रजातंत्र, तानाशाही, राजशाही प्रणाली या इनमें से कोई नहीं। तो जिस सरकार का वह रूप जिसमें देश पर लोगों के लिए लोगों द्वारा शासन होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? प्रजातंत्र कहते हैं। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन 8 नंबर क्वेश्चन देखिए, आग सान सूची को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? साहित्य पुरस्कार, ऑस्कर पुरस्कार, नोबेल शांति पुरस्कार, इनमें से कोई नहीं। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा, नोबेल शांति पुरस्कार। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए 9 नंबर क्वेश्चन है, लोकतंत्र एक शासन प्रणाली है जिसमें शासकों का चुनाव एक प्रतिमंडल करती है, शासकों का चुनाव जनता करती है, शासक स्वयं चुने जाते हैं, इनमें से कोई नहीं। तो लोकतंत्र जो शासन प्रणाली है उसमें शासकों का चुनाव जनता करती है। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन 10 नंबर क्वेश्चन है, देखिएगा, लोकतंत्र में अंतिम निर्णय लेने की शक्ति किसके पास होनी चाहिए? लोकतंत्र में अंतिम निर्णय लेने की शक्ति किसके पास होनी चाहिए? सेनाध्यक्ष के पास, लोगों द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के पास, राष्ट्रपति के पास या न्यायालय के पास। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो लोगों द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के पास। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, 11 नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य देश हैं जिन्हें वीटो का अधिकार है? जिन्हें वीटो का अधिकार है कितने देश है? तो यहाँ पर ही कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? 7, 5, 15, 10। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? 5। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, 12 नंबर क्वेश्चन है, म्यांमार में किस तरह की सरकार थी? म्यांमार में किस तरह की सरकार थी? कम्युनिस्ट सरकार, सेना का शासन, लोगों द्वारा चुनी गई सरकार या राजशाही। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? कम्युनिस्ट सरकार, नहीं सॉरी सेना का शासन। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, सैनिक शासन अथवा राजतंत्र किस प्रकार के शासन है? सैनिक शासन अथवा राजतंत्र किस प्रकार के शासन है? लोकतांत्रिक, अलोकतांत्रिक, प्रजातंत्र या समाजवादी। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन बी अलोकतांत्रिक। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, 14 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, यूएन का कौन सा अंग देशों के बीच शांति और सुरक्षा के लिए जिम्मेदार है? यूएन का कौन सा अंग देशों के बीच शांति और सुरक्षा के लिए जिम्मेदार है? महासभा, सुरक्षा परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, इनमें से सभी। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? सुरक्षा परिषद। सुरक्षा परिषद ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन 15 नंबर क्वेश्चन है, लोकतंत्र जनता का, जनता द्वारा तथा जनता के लिए शासन है, यह परिभाषा किसके द्वारा कही गई? जॉर्ज वाशिंगटन, अब्राहम लिंकन, अरस्तु, लॉर्ड ब्राइस। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन बी अब्राहम लिंकन। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, 16 नंबर क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों के संख्या कितनी है? संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों की संख्या कितनी है? कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? 192, 250, 299 या 545। ऑप्शन ए इसका सही हो जाना चाहिए, 192। ठीक है, देखिए चलिए एक यहाँ पर ही एक कोशिश करते हैं, क्वेश्चन और ऑप्शन देखिए आप लोग, आंसर को बाद में दिखाते हैं, उससे पहले आप लोग कोशिश कीजिए इसका आंसर करने का। 17 नंबर क्वेश्चन देखिएगा, 1999 में पाकिस्तान में सैन्य तख्ता पलट का नेतृत्व किसने दिया?
नवाज शरीफ, परवेज मुशर्रफ, शौकत अजीज, बेनजीर भुट्टो। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आप लोग ऑप्शन कमेंट बॉक्स में कीजिए और देखिए कौन सा आपका ऑप्शन सही हो रहा है। ठीक है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? परवेज मुशर्रफ, ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, सही सही बताइएगा, झूठ नहीं बोलना है। आप सच में सही कर रहे हैं या गलत। 18 नंबर, जिस शासन प्रणाली में अंतिम निर्णय लेने की शक्ति लोगों के चुने हुए प्रतिनिधियों के पास होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं? अधिनायक तंत्र कहते हैं, लोकतंत्र कहते हैं, राजतंत्र कहते हैं या कुलीन तंत्र कहते हैं? क्या कहते हैं हम उसको? लोकतंत्र कहते हैं। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, 19 नंबर क्वेश्चन है, लोकतंत्र का शाब्दिक अर्थ क्या है? लोकतंत्र का शाब्दिक अर्थ क्या है? कानून का शासन, राजा का शासन, लोगों का शासन, कुछ विशेष लोगों का शासन। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पर? लोगों का शासन। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन देखिए, 20 नंबर क्वेश्चन है, इनमें से कौन लोकतंत्र की विशेषता नहीं है? स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनावी मुकाबला, एक ही राजनीतिक दल का शासन, एक व्यक्ति एक वोट एक मूल्य, या कानून का राज और अधिकार का आदर। कौन सा ऑप्शन, कौन सा विशेषता नहीं है? तो एक ही राजनीतिक दल का शासन। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आप क्या ऑप्शन को चूज किए हैं, क्या कमेंट किए हैं, देख लीजिएगा सही है या गलत, आप लोग कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो को रोक दीजिएगा, उसके बाद कमेंट कीजिएगा। 20 नंबर क्वेश्चन देखिए, चीन में राष्ट्रपति नियुक्त करने का अधिकार किसे है? कम्युनिस्ट पार्टी को, राष्ट्रीय जनसंसद को, प्रधानमंत्री को, या इनमें से कोई नहीं? कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आप लोग ऑप्शन टिक कर लीजिए, कमेंट कर दीजिए। ठीक है, वीडियो को रोक दीजिए, कमेंट कर दीजिए। अब देखिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कम्युनिस्ट पार्टी। ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ देखिए 22 नंबर क्वेश्चन है, जिम्बाब्वे कब स्वतंत्र हुआ? चलिए इसका भी आप लोग कमेंट कीजिए वीडियो रोककर। जिम्बाब्वे कब स्वतंत्र हुआ? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? 1980। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन नागरिकों को सम्मान बढ़ाता है? राजतंत्र, लोकतंत्र, तानाशाही या इनमें से कोई नहीं? कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आप लोग कमेंट कीजिए, उसके बाद आप लोग आंसर देखिएगा। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, लोकतंत्र। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 24 नंबर क्वेश्चन देखिए, कौन बेहतर निर्णय लेने की संभावना बढ़ाता है? लोकतंत्र, तानाशाही, राजतंत्र, इनमें से कोई नहीं। अगर आप लोग शुरू से वीडियो देख रहे हैं तो इसका आंसर आप लोग ऐसे ही बता दीजिएगा, क्योंकि इसके बारे में हम लोग जानते हैं, अभी थोड़ा देर पहले पढ़े थे। लोकतंत्र इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पर लिखा होता है बेहतर निर्णय लेने की संभावना बढ़ाता है। ठीक है, चलिए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है? 25 नंबर क्वेश्चन है, किस प्रकार की शासन व्यवस्था लोगों के प्रति ज़्यादा उत्तरदायी होती है? राजनीतिक, लोकतांत्रिक, तानाशाही या इनमें से कोई नहीं। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पर? लोकतांत्रिक। ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चिली की सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे? Salvador Allende, Pinochet, Michelle Bachelet या लेक वालेसा। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सल्वाडोर ओएंदे। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा 26 नंबर का। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, 27 नंबर क्वेश्चन है, चिली में सैन्य तख्ता पलट कब हुआ था? चिली में सैन्य तख्ता पलट कब हुआ था? 11 सितंबर 1973 को। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, गोल्ड कोस्ट किस देश का पुराना नाम था? चीन, भूटान, घाना, श्रीलंका। कौन सा ऑप्शन होगा आप लोग कमेंट कीजिए, इसका आंसर बता देते हैं। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी घाना। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, अमेरिका को ब्रिटेन के उपनिवेशों शासन को स्वतंत्रता कब मिली? उपनिवेशी शासन से स्वतंत्रता कब मिली? 1773, 1776, 1785, 1787। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन सी सही हो जाएगा, 1786 या 1785। इसका ऑप्शन में डाउट है हमको, आप लोग इसका कमेंट कीजिएगा राइट आंसर क्या होगा, नहीं तो आप लोग एक बार वेबसाइट पर जाकर चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर राइट आंसर आप लोग को शो हो रहा होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद में कितने सदस्य देश हैं? कितने देश हो जाएंगे? 15। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, तो वीडियो को लास्ट तक आप लोग देखिए, इसलिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इसका तैयारी कर सके। मैं आपको सजेशन देना चाहूँगा कि आप लोग देखिए, अगर आप लोग से हो पाता है तो इसका चैप्टर एक बार पढ़ लीजिए, लोकतंत्र क्या और लोकतंत्र क्यों, उसके बाद ये वीडियो को देखिए या पहले देख लीजिए। इससे आप लोग को एक मतलब एग्जाम में किस प्रकार से क्वेश्चन रहेगा वो आप लोग को पता चल जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ हम लोग स्टार्टिंग में अभी इस सारे चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद इसका प्रैक्टिस सेट करवा देंगे ताकि आप लोग एग्जाम के लिए और ज़्यादा मजबूत हो जाए। तो ये सब ज़रूरी है, इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जो भी वीडियो आप लोग चैनल पे अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आप लोग को मिल जाए, आप लोग देखें, ठीक है। Thank you. और आप लोग वेबसाइट पर जाकर वहाँ पर ही आप लोग अगर वीडियो देखने से बोर हो रहे हो तो वहाँ पर जाकर आप लोग नोट कर सकते हैं, क्वेश्चन सब नोट कर सकते हैं। धन्यवाद आप लोग का। जय हिंद, जय भारत।